2019 विधानसभा चुनाव को लेकर किए अपने वादों के लिए झारखंड कांग्रेस अब सरकार पर दबाव बनाएगी। इन वादों में सबसे प्रमुख कॉमन मिनिमम प्रोग्राम को लागू करना है। इसके लिए कांग्रेस विधायक जल्द ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात करेंगे। ये फैसला कांग्रेस विधायक दल की शनिवार की शाम देर रात 12 बजे तक हुई बैठक में लिया गया। कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम की अध्यक्षता में कांग्रेस के झारखंड प्रभारी अविनाश पांडे, सह प्रभारी उमंग सिंघार और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की उपस्थिति में विधायक दल की बैठक हुई थी। बता दें कि बैठक के बाद प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा है कि सरकार में कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाया जाएगा, साथ ही जल्द ही कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन किया जाएगा, जिसके लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात करेंगे। उन्होंने कहा है कि यह कमेटी इसलिए भी आवश्यक है कि संपर्क और संवाद एक दूसरे के साथ बराबरी से बना रहे हैं, वहीं विकास के कार्यों को और विधायकों के विधानसभा क्षेत्रों के कार्यों को गति मिल सके। वर्तमान में कांग्रेस में विधायक दल के नेता और मंत्रियों के माध्यम से कोऑर्डिनेटर चल रहा है। वहीं बता दें कि उन्होंने कहा है, झारखंड में गठबंधन की सरकार है और यह अच्छा काम कर रही है। यहाँ समन्वय और ऑर्डर ट्रेंडिंग के साथ काम हो रहा है। इसे कैसे आगे बढ़ा सकते हैं और जनता से जो वादे किए गए हैं उसे कैसे पूरा कर सकते हैं, इस पर विधायकों ने अपने सुझाव दिए हैं। वहीं कांग्रेस प्रभारी ने कहा है कि सभी आपदाओं के बावजूद दो सालों में कई क्षेत्रों में विकास के कार्य हुए हैं। कांग्रेस के मंत्री जो विभाग देख रहे हैं उन पर भी कई विकास के काम चल रहे हैं। बता दें कि अब झारखंड कांग्रेस में भी बवाल देखने को मिल रहा है। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9news के साथ।